नमस्कार जम्मू परिवर्तन में आपका स्वागता मैं हूँ सुशात मिश्रा जी एंड के गवर्मिन्ट फॉर्मर्सक असोसियेशन के अध्यक्ष हमारे साथ हिस्सा में मौझूद है जानेंगे प्रेस कॉंफरेंस के बारे में कि किस वारे में ये प्रेस कॉंफरेंस की गई शिर्मान जी स्वागता आपका जम्मू परिवर्तन नियूज में सुशील सुदन जी क्या पताना चाहोगे आज की प्रेस वारता के बारे में जो आपने बाते वी रखी हमारे दर्शक जाना चाहिए यह एक तो हर्याना में तो हरियेंने में थाउटे के वारे में हैं पहले हैं तो एक आमने उन स्पोर्ट में पांच तारी को भी रवा बार को हम ब्लैक बैचिछा पैने के हाफ ताइम में काम कर रहा है दूसरा हमारी कुछ अपनी डिमांट्स हैं जैसे के डीपीसी आर छे मिने में एड्मिस्टेटरिव आडर है के छे मिने में होने चीए मगर तीन साल से डीपीसी नहीं हुई है उसके साथ जो हमारे डक्टर से उनको रनिंग ग्रेड दिया जाता है फार्मासिस्ट को वो नहीं उनका ग्रेड पे बोई 800 है उसको पितालीसो किया जए इसके साथ जो हमारी अप्ग्रेडेशन का मसला है पिछले दस-फंत्री साल से सिनियर फार्मासिस्ट सुपर वायर फार्मासि्ट फार्मासिस्ट ब्ला कुन पर पढ़िए है उस फाइल को जल्दी सल्दी निकाला जा को हम यह को कहना चाहते हैं हमारी बड़ी जाइज दिमांड है और दूसरा हमारे ना की जो फार्मस्टी की स्पोर्ट में आज की जो प्रेस कांफर्स की बिल्कुल जो आपने अपनी डिमांड्स बताई जैसे कि आपको ग्रेट 45 के तहद जो भी सुविधाई मिलनी चाहिए अ फिर उसके वाद हमारी रिफार्मीन कोर्मिन मानी थी जहां पर जम्हु कश्मिर में यह हामारी बत क्सम्दी है कि हमें पहले स्टेंगरनी पड़ी पर incident करो centre मैं कहा है कि पहले वो नेगोशेशन करते हैं बांपर जे सीम है पहले नेगोशेशन करते हैं जब नेगोशेशन फेल होती है वो स्टागल में जाते हैं यह उल्टा है तो नहीं तो नेचरल हम स्टागल करेंगे शुक्रे मरसा बात करने के लिए तो दर्श को यह थे सुशील सूधन जी जो जैन के फॉर्मिस्ट गॉर्मिंट फॉर्मिस्ट आसोसेशन के अध्यक्ष थे जिन्होंने अपनी डिमांज के बारे में बताया और ये भी कहा कि जो हर्याना के फॉर्मिस्ट है उन्हें जल्दी से जल्दी जो हर्याना गॉर्मिंट है उनकी सुनवाई करे जल्दी से जल